हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ Black Forest Cake की रेसिपी। और ये जो केक है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ही ज़्यादा मॉइस्ट बनकर तैयार होता है। और सबसे अच्छी बात है कि इस केक को बनाएंगे हम पतीले में, नॉर्मल पतीले में, ना ही हम अवन का इस्तेमाल करेंगे, ना ही हम अंडों का इस्तेमाल करेंगे, ना ही हम दही का इस्तेमाल करेंगे। और फिर भी आप देखेंगे कि जो आपका केक है वो इतना ज़्यादा सॉफ्ट और इतना ज़्यादा मॉइस्ट और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी जो है वो बनकर तैयार होगा। तो चलिए चलते हैं रेसिपी की तरफ और बनाते हैं Black Forest Cake. तो सबसे पहले हम एक बाउल में लेंगे आधा कप दूध। दूध जो है वो बहुत ही हल्का सा गर्म होना चाहिए, इतना सा गर्म होना चाहिए कि हम उंगली डालें तो जो हमारी उंगली है वो बर्दाश्त कर सके, मतलब नॉर्मल lukewarm होना चाहिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून vinegar और इसे जो है हम पाँच से दस मिनट के लिए एक साइड में रख देते हैं। तब तक जो है हम वो केक टिन तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने लिया है एक केक टिन और इसे जो है हमें अच्छे से ग्रीस करना है oil से हर तरफ से। आप चाहें तो इसे बटर से भी ग्रीस कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब मैंने लिया है एक बटर पेपर और इसे मैंने कट किया है टिन के साइज़ का, उसे मैं लगा दूँगी और इसकी साइड्स पे भी जो है वो मैं बटर पेपर लगा दूँगी उसी की साइज़ का कट करके। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो फिर आप मैदे से इसे डस्ट कर लें, लेकिन ये प्रोसेस जो है वो बहुत ज़रूरी है। फिर इसके ऊपर भी हम oil ग्रीस कर देंगे और दूसरी साइड्स पे भी जो है हम वो लगा देंगे बटर पेपर। तो इस तरह से जो हमारा टिन है वो रेडी हो गया है। तो इसे हम एक साइड में रखते हैं और चलते हैं आगे के प्रोसेस में। तो इस केक को जो है हम बेक करेंगे पतीले में। तो मैंने यहाँ पर एक मोटे तले का पतीला लिया है, आप चाहें तो कढ़ाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल है आप उसका इस्तेमाल करें। अब हम इसमें इस तरह से डाल देंगे नमक। ये जो नमक है इसे मैंने बहुत बार बेकिंग में इस्तेमाल किया है, इसीलिए जो इसका कलर है वो इस तरह से हो गया है। अब जो है इसमें प्लेस कर देंगे हम एक इस तरह का स्टैंड और इसे हम कवर करके मीडियम फ्लेम पर दस मिनट के लिए प्री हीट होने देंगे। और अब हम दूध को चेक कर लेते हैं। तो जो दूध है वो फट गया है, कर्डल हो गया है, तो ऐसे ही चाहिए था हमें। तो अब हम चलते हैं आगे के प्रोसेस में। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन थर्ड cup oil. तो यहाँ पर आप बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बस आपको ध्यान देना है कि इसमें आपको कोई भी स्ट्रॉन्ग फ्लेवर का oil इस्तेमाल नहीं करना है, जैसे मस्टर्ड oil, सरसों का तेल आप बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करें। Normal cooking oil, refine oil ही आप इसमें ऐड कर दें। और अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ़ कप और टू टेबलस्पून पिसी हुई शक्कर यानी पाउडर्ड शुगर। अगर आपके पास पाउडर्ड शुगर नहीं है तो फिर आप नॉर्मल जो शक्कर है उसी को मिक्सर ग्राइंडर में पीस लें, तो आपकी पाउडर्ड शुगर जो है वो तैयार हो जाएगी। अब हमें इसे जो है वो बहुत अच्छे से विस्क कर लेना है, बहुत अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। और इसे जो है हमें तीस से चालीस सेकंड के लिए अच्छे से विस्क कर लेना है ताकि जो ये मिक्सचर है वो अच्छे से आपस में मिल जाए और बहुत ही अच्छे से क्रीमी और एरी हो जाए। तो यहाँ पर हम इसे मिक्स कर लेंगे तीस से चालीस सेकंड के लिए। तो ये मिक्सचर जो है वो रेडी हो गया है। तो अब जो है हम वो विस्किंग रोक देंगे, इसको मिक्स करना रोक देंगे और इस पर हम लगा देंगे इस तरह से एक छन्नी। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप मैदा।
और इस केक को बहुत ही अच्छा सा चॉकलेटी फ्लेवर देने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे one fourth cup cocoa powder. और अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून baking powder. और साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून baking soda. और इस ड्राई इंग्रेडिएंट को जो है वो हम अच्छे से छान लेंगे। तो अब जो है हम ड्राई इंग्रेडिएंट और वेट इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह का स्पैचुला आप इस्तेमाल करें मिक्स करने के लिए और कट एंड फोल्ड मेथड से इसे बहुत ही हल्के हल्के हाथों से आराम आराम से जो है मिक्स कर लें। बहुत ज़्यादा इसे आपको ज़ोर से मिक्स नहीं करना है और ना ही ओवर मिक्स करना है। अगर आपने ओवर मिक्स कर दिया तो जो आपका केक है वो इतना ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी नहीं बनेगा। तो ये जो बैटर है ये बहुत थिक है। तो अब इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट करने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा दूध। तो यहाँ पर जो है वो थोड़ा थोड़ा दूध करके हम इसमें ऐड करेंगे, वन टेबल स्पून करके इसमें हम ऐड करेंगे और मिक्स करते जाएंगे ताकि जो इसकी कंसिस्टेंसी है वो सेट हो जाए। थोड़ा सा और दूध हम इसमें ऐड करेंगे और फिर हम इसे मिक्स करते जाएंगे। मतलब एक ही साथ हमें पूरा दूध ऐड नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करेंगे और हम इसे मिक्स करते जाएंगे। थोड़ा सा और दूध ऐड किया हमने इसमें और इसे हमने मिक्स किया। तो यहाँ पर टोटल हम छः से सात टेबलस्पून तक दूध इसमें ऐड करेंगे तो और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे जो केक का बैटर है वो रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से इसमें रिबन कंसिस्टेंसी जो है वो आ गई है। तो यही कंसिस्टेंसी चाहिए हमें केक के बैटर की। और अब हम जो इस केक के बैटर को ट्रांसफ़र कर देंगे मोल्ड में। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जब हम इस बैटर को पोर करें टिन में, मोल्ड में, तो इस तरह से रिबन कंसिस्टेंसी में ये गिरना चाहिए। तो ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है केक के बैटर की। और अब जो है हम इसे टैप करेंगे ताकि इसमें कोई भी एयर बबल ना हो। तो अच्छे से इसे टैप कर लें। और अब इस मोल्ड को फटाफट से हम बेक होने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पर बहुत ही केयरफुली ध्यान से रखिएगा क्योंकि जो पतीला है वो बहुत गर्म है। तो इसे हम कवर करके लो मीडियम फ्लेम पर 40 से 50 मिनट के लिए बेक होने के लिए रख देंगे। लेकिन ये जो टाइमिंग है ये सबका अलग अलग हो सकता है क्योंकि ये डिपेंड करता है आपके पतीले की साइज़ पर और गैस की फ्लेम पर। तो इसीलिए 30 मिनट बाद से आप इसे ज़रूर से चेक करें एक बार। तो यहाँ पर 45 मिनट्स हो गए केक को बेक होते हुए। तो अब हम चेक कर लेते हैं। तो एक टूथपिक हम इस पर इंसर्ट करेंगे। टूथपिक बिल्कुल क्लीन निकल रही है, इसका मतलब जो हमारा केक है वो परफेक्टली बेक हुआ है। तो अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे हम ठंडा होने देते हैं। तो इस केक को जो है हमें कवर करके, एक कपड़े से हम इसे कवर करके और एक साइड में रख देंगे और इसे हम ठंडा होने देंगे। तो केक जब तक हमारा ठंडा हो गया हो रहा है तब तक हम शुगर सिरप तैयार कर लेते हैं। तो एक बोल में हम थोड़ा सा पानी लेंगे और तकरीबन डेढ़ से दो चम्मच तक पाउडर्ड शुगर हम इसमें ऐड करेंगे। आप चाहें तो नॉर्मल चीनी भी इसमें डाल सकते हैं। इसे मिक्स करेंगे हम और इसे हम एक साइड में रखेंगे और घुलने देंगे हम इसे इसी तरह से। तो क्रीम व्हिप करने के लिए अब हम एक बोल में इस तरह से आइस क्यूब्स डाल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने जो है वो आइस क्यूब्स डाल लिए हैं बो, बोल में।
और अब उस बोल में हम इस तरह से दूसरा बोल रख देंगे क्रीम विप करने के लिए, ताकि जो हमारी क्रीम है वो उसका टेम्परेचर मेंटेन रहे। और अब जो है हम इस बोल में डाल देंगे एक कप व्हिपिंग क्रीम। मैंने यहाँ पर नॉन डेयरी व्हिपिंग क्रीम का इस्तेमाल किया है। और अब जो है हम इस व्हिपिंग क्रीम को जो है वो इलेक्ट्रिक बीटर से व्हिप कर लेंगे। तो हमें इसमें तब तक व्हिप करना है जब तक इसमें सॉफ्ट पीक्स ना आ जाए। तो यहाँ पे जो क्रीम है वो बहुत अच्छे से व्हिप हो गई है, बीट हो गई है। तो अब हम इसे चेक कर लेते हैं कि इसमें सॉफ्ट पीक्स जो हैं वो आए हैं कि नहीं। तो इसमें जो है वो सॉफ्ट पीक्स आ चुके हैं। तो इस तरह से हम चेक कर लेंगे और फिर बीटिंग प्रोसेस जो है वो रोक देंगे। हमें इसे इतना बीट करना है कि जब हम बोल उल्टा करें तो जो व्हिपिंग क्रीम है वो गिरे ना। तो अब जो है वो केक ठंडा हो गया है। तो अब हम जो इसे डीमोल्ड कर लेते हैं और इसका जो बटर पेपर है वो हटा लेते हैं। केक बहुत आसानी से डीमोल्ड हो गया, आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी जो है वो हमारा केक बनकर तैयार हुआ है, आप देख सकते हैं। तो इस केक को जो है हम वो लेयर में कट कर लेते हैं। तो सबसे पहले एक सेरेटेड नाइफ़ की मदद से हम जो इसकी टॉप लेयर है वो कट करेंगे। आप देख सकते हैं केक जो है हमारा वो कितना सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। और अब हम इस केक की जो है वो सेकेंड लेयर कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे इस तरह से जो केक की सेकेंड लेयर है वो कट हो गई है। आप लोग देख सकते हैं केक कितना अच्छा सॉफ्ट बना है। और अब हम इसी तरह से इसकी थर्ड लेयर जो है वो भी कट कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो इसकी थर्ड लेयर है हमने उसमें उसे भी इसमें कट कर लिया है। अब इस केक को जो है हम वो एक साइड में रखते हैं और चलते हैं इसे आगे की प्रोसेस में। अब एक टर्न टेबल लेंगे, यहाँ पे इस तरह से हम प्लेट रख देंगे और क्रीम लगा देंगे। आप चाहें तो केक बोर्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जो है केक की फर्स्ट लेयर हम इस पर रखेंगे और इसे हमें मॉइस्ट रखने के लिए जो हमने शुगर सिरप तैयार किया है उसे हमें हर तरफ से डाल देना है इस पर। तो ये स्टेप बहुत ज़रूरी है, वरना जो आपकी केक है वो हार्ड हो जाएगी। और अब एक पाइपिंग बैग में हमने व्हिपिंग क्रीम को फिल किया है और इस तरह से हम केक की फर्स्ट लेयर पे व्हिपिंग क्रीम लगाएंगे और इसे हमें अच्छे से एक स्पैचुला की मदद से हर तरफ से फैला लेना है। बहुत अच्छे से कवर कर लेना है केक की फर्स्ट लेयर को। तो यहाँ पर जो केक की फर्स्ट लेयर, लेयर है वो बहुत अच्छे से कवर हो गई है। अब जो है हम इस पर केक की सेकेंड लेयर वो रखेंगे और उसे भी हमें मॉइस्ट करना है। तो वही वाले शुगर सिरप को हम इस पर हर तरफ से फिर से डालेंगे ताकि जो है ये केक हमारा मॉइस्ट रहे। और इसे भी जो है हम व्हिपिंग क्रीम से कवर कर लेंगे। तो अच्छे से इसे कवर कर दीजिएगा इस तरह से। और स्पैचुला से हम इस लेयर को भी जो है वो कवर कर देंगे, इवन कर लेंगे। हर तरफ से हमें इसे अच्छे से जो है वो कवर कर लेना है व्हिप क्रीम से। तो यहाँ पे जो सेकेंड लेयर है वो कवर हो गई है। अब हम इस पे जो है वो रखेंगे फाइनल लेयर केक की और इसे भी जो है हम व्हिप क्रीम से जो है वो कवर करेंगे। तो इस तरह से व्हिप क्रीम इस पर लगाएंगे।
और स्पैचुला से हम इस लेयर को भी जो है वो इवन कर लेंगे, बराबर कर लेंगे हर तरफ से। और साइड्स में भी जो है वो हम क्रीम लगाएंगे और इसे भी बराबर करते जाएंगे। तो साथ-साथ हम इसे साइड से भी और ऊपर से भी बराबर करते जाएंगे। तो इसे हमें हर तरफ से जो है वो फिनिश करना है। साइड्स में भी अच्छे से क्रीम लगा के हम इसे फिनिश करेंगे और इसके टॉप पे भी हमें अच्छे से फिनिश करना है। तो यहाँ पे जो केक है वो फिनिश हो गया है। अब एक टिश्यू की मदद से, टिश्यू पेपर की मदद से हम इसके जो साइड्स हैं वो पोंछ लेंगे। सारे जो इसके एज है उसे हम साफ़ कर लेंगे और इस केक को जो है हमें थोड़ी देर के लिए फ्रीज़ में रखना है। तो अब हम इसे फ्रीज़ में रख देते हैं। तो अब हम चॉकलेट की शेविंग तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है डार्क कंपाउंड और इसे इस तरह से हम जो है वो छीलनी से छील लेंगे, पिलर से अच्छे से जो है हम इसे छील लेंगे। तो यहाँ पे चॉकलेट की जो शेविंग है वो तैयार हो गई है। तो केक को फ्रीज़ में से हम निकाल लेंगे और इस तरह से चॉकलेट शेविंग को जो है केक के साइड्स में लगाते जाएंगे। आप देख सकते हैं वीडियो में, इसी तरह से हमें जो है हर तरफ चॉकलेट शेविंग को लगा लेना है। तो अब जो है वो हम क्लीन कर लेंगे सब अच्छे से। और अब हम पाइपिंग बैग में जो है व्हिपिंग क्रीम फिल करके और एक नोज़ल की मदद से फ्लावर्स बना लेंगे। तो केक की टॉप पे जो है हम वो फ्लावर्स बना लेंगे और फिर हम इस पर इस तरह से चेरीज़ रख देंगे। सारे फ्लावर्स के ऊपर हम एक एक करके जो है वो चेरीज़ रखते हुए जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना सुंदर है जो वो केक लग रहा है। तो यहाँ पे सारे फ्लावर्स पे जो है हमने चेरीज़ रख दी हैं। और अब जो है हम इस केक के सेंटर में चॉकलेट शेविंग्स जो है वो इस तरह से रख देंगे। तो हमें अच्छे से यहाँ पे चॉकलेट शेविंग्स रख देनी है। तो लीजिए तैयार है यहाँ पर बहुत ही टेस्टी, बहुत ही सॉफ्ट सा Black Forest Cake. तो दिख रहा है ना बिल्कुल मार्केट जैसा, ऐसा लग रहा है आपने बिल्कुल बेकरी से इसे ऑर्डर किया है। कितना खूबसूरत जो है वो हमारा केक लग रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इतना सॉफ्ट और इतना मॉइस्ट जो है वो केक है, कितनी आसानी से ये कट रहा है। तो ये जो केक है वो बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। तो आप इस केक को जो है वो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। इतना ज़्यादा सॉफ्ट और इतना ज़्यादा टेस्टी होता है कि आप इसे बार-बार बनाएंगे। और ये जो केक है वो बनाने में बहुत ही आसान है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इतना ज़्यादा जो सॉफ्ट है हमारा केक बनकर तैयार हुआ है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ ब्लैक फॉरेस्ट की ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और आप लोगों से हम्बल रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।